हेलो स्टूडेंट्स, आज एक क्लास इलेवेंथ के लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे कॉम्बिनेशन ऑफ एरर्स। मतलब कि जैसे सपोज कि हमें कोई फिजिकल क्वांटिटी दी गई है जो अलग-अलग क्वांटिटीज़ पर डिपेंड करती है, तो इस डिपेंड करने के ड्यूरिंग अगर हमारी जो मेन क्वांटिटीज उसमें कोई एरर आएगी तो हमारी जो क्या कहते हैं मेजर्ड वैल्यू में अगर एरर आ रही है तो हमारी मेन क्वांटिटी में किस टाइप की एरर आएगी ये हमको कैलकुलेट करना, हम कैलकुलेट करना सीखेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि एडिशन में जैसे सपोज कि अगर मान लीजिए कोई एक क्वांटिटी है जो दो अलग-अलग फिजिकल क्वांटिटीज पर एडिशन के रूप में डिपेंड करती है। मान लीजिए कोई एक क्वांटिटी है वाई, वह ए और बी पर एडिशन के रूप में डिपेंड करती है। ठीक है, तो मान लीजिए कि अगर ए के ए में ए के क्या कहते हैं मेजरमेंट में डेल्टा ए की एरर आए, बी के मेजरमेंट में डेल्टा बी की एरर आए, तो उसके करस्पॉन्डिंग वाई की मेजरमेंट में जो एरर आएगी वह डेल्टा वाई आएगी। ठीक है, अगर इस क्वांटिटी को हम उसके, अ, क्या कहते हैं एरर के साथ लिखेंगे तो ये हो जाएगा y plus minus delta y equals to A plus minus delta A plus B plus minus delta B. ठीक है, हम क्या कर रहे हैं, सारे ब्रैकेट्स को ओपन करेंगे तो यह हो जाएगा y plus minus delta y equals to, यहाँ पे देखिए a plus B, A plus B और आगे plus minus delta A, A plus plus minus यहाँ पर भी वही होगा प्लस माइनस डेल्टा बी। ध्यान से देखिए यहाँ पर भी y एडिशन में है, यहाँ पर भी a प्लस बी एडिशन में है, और मैं स्टार्टिंग में ही लेकर चलेंगे कि y का मान a प्लस बी के इक्वल होगा। ठीक है, तो y और a प्लस बी ये दोनों एक दूसरे के इफेक्ट को निगलेक्ट कर देंगे या फिर कैंसिल कर देंगे। तो अगर हम आगे देखें तो यह हो जाएगा delta plus minus delta y equals to plus minus delta A plus delta B, where delta is the error in measurement of capital A and delta B is the error in measurement of capital B। और इसके करस्पॉन्डिंग जो हमें एरर मिली है डेल्टा वाई, यह मेजर, यह एरर है कैपिटल वाई में। प्लस माइनस का कोई विशेष इफेक्ट नहीं पड़ने वाला है, तो यह हो जाएगा आगे delta Y equals to delta A plus delta B. इसका मतलब क्या है कि जस्ट सपोज कि अगर हमको कोई क्वांटिटी दी गई है जो अलग-अलग दो फिजिकल क्वांटिटीज पर डिपेंड करती है, वो भी कैसे, एडिशन के रूप में, तो इ-, इस दौरान अगर ए के, ए के मेजरमेंट में जो एरर आ रही है वह डेल्टा ए आ रही है, तो बी और बी के मेजरमेंट में जो एरर आ रही है वह डेल्टा बी आ रही है, तो इसके करस्पॉन्डिंग वाई में जो मेजर एरर आएगी डेल्टा वाई, वह इन दोनों इंडिविजुअल एरर्स के सम के इक्वल होगी। इसका मतलब क्या है, कि अगर इसमें ज़्यादा एरर हो रही है, इसमें कम एरर हो रही है, तभी डेल्टा वाई में ज़्यादा एरर होगी। अगर दोनों में से किसी एक में ज़्यादा हो रही है तो जो हमारी फाइनल वैल्यू होगी उस पर ज़्यादा इफेक्ट पड़ेगा, या फिर हमारी जो फाइनल वैल्यू में जो एरर आएगी वह ज़्यादा आएगी। यह आती है एब्सोल्यूट एरर। एब्सोल्यूट एरर अगर हमको रिलेटिव एरर निकालना होगा तो हम अपने एरर में अपने रियल वैल्यू से डिवाइड कर देंगे तो हमारी रिलेटिव एरर बन जाएगी। और अगर उसी चीज़ को हम परसेंटेज में 100% में कैलकुलेट करने लगेंगे तो वही हमारी परसेंटेज एरर बन जाएगी। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं एरर इन सब्सट्रैक्शन। तो स्टूडेंट्स हम लोग ने-, नेक्स्ट देखते हैं एरर इन सब्सट्रैक्शन। मतलब कि अगर मान लीजिए कोई हमारे गिवन फिजिकल क्वांटिटी इस प्रकार से है कि वह दो डिफरेंट फिजिकल क्वांटिटीज पर सब्सट्रैक्शन के रूप में डिपेंड करती है। मतलब कि मान लीजिए एक क्वांटिटी है z, यह डिपेंड करती है a और b पर, कैसे? सब्सट्रैक्शन के रूप में। मतलब a से सब्सट्रैक्ट b को कर रहे हैं तो हमको z मिल रहा है। अब अगर a में जो करस्पॉन्डिंग इसके एरर आ रही है वह आ रही है डेल्टा A, B के करस्पॉन्डिंग जो एरर आ रही है वह डेल्टा B आ रही है, तो इसके इन दोनों के करस्पॉन्डिंग जो Z में एरर आएगी वह डेल्टा Z से हम डिनोट कर रहे हैं। तो अगर अब उस क्वांटिटी को हम उसके एरर के साथ लिखेंगे तो हो जाएगा Z plus minus delta Z equals to A plus minus delta A minus B plus minus delta B। ठीक है, अब ब्रैकेट्स को ओपन करिए तो देखिए ध्यान से हो जाएगा ये Z plus minus delta Z equals to A, यहाँ पर देखिए A माइनस इसको निगेटिव कर देगा, यहाँ आकर के यहाँ पर बन जाएगा A माइनस B प्लस, ध्यान से देखिए यहाँ पे प्लस माइनस यहाँ पर है ना, तो ये हो जाएगा plus delta, sorry plus minus delta A, और यह माइनस इस प्लस माइनस पर इफेक्ट डाल, डालने के बजाय इसको उल्टा कर देगा, हो जाएगा माइनस प्लस डेल्टा बी। अब माइनस प्लस लिखें या प्लस माइनस लिखें, that, that will doesn't affect each other. तो यहाँ पर ध्यान देखिए जेड यहाँ पर भी एडिशन में है, यहाँ पर A minus B total addition में है, तो एक दूसरे के प्रभाव को निरस्त कर देंगे या फिर कैंसिल कर देंगे, तो हो जाएगा plus minus delta Z equals to plus minus, common लेने के बाद ये हो जाएगा delta A plus delta B, और आगे अगर लिखें तो यह हो जाएगा delta Z equals to delta A plus delta B. ठीक है, यह हमारी आती है relative error, sorry absolute error एब्सोल्यूट एरर कब? जब हमारी गिवन फिजिकल क्वांटिटी किसी ऑब्जेक्ट, किसी दो फिजिकल क्वांटिटीज पर डिफरेंस के रूप में लाई करती है या फिर वेरी करती है। तो ध्यान देने वाली बात यहाँ पर यह है कि हमारे लिए एडिशन में भी सेम रूल आया था, मतलब सेम, सेम क्या कहते हैं इक्वेशन हमारे लिए एडिशन में भी आया था और सेम टू सेम इक्वेशन हमारे पास क्या कहते हैं सब्सट्रैक्शन में भी आ रहा है। इसका मतलब क्या है कि हमारे अगर फिजिकल क्वांटिटी एडिशन या सब्सट्रैक्शन किसी पर डिपेंड करती है तो उसमें जो आने वाली एरर होगी हमारे में इन फिजिकल क्वांटिटीज में आने वाली एरर का सम ही होगी, वह कभी सब्सट्रैक्ट नहीं होगी है। ठीक है, और अगर हमको रिलेटिव एरर निकालना है, रिलेटिव एरर, तो रिलेटिव एरर निकालने के लिए क्या करेंगे हम अपने इस क्या कहते हैं जो हमारी, हमारे पास एरर आई है इसमें हम अपने रियल वैल्यू के, तो स्टूडेंट्स आप लोग जानते हैं रिलेटिव एरर हम कैसे कैलकुलेट करते हैं। हमारी जो एरर आई है उसमें हम अपने रियल वैल्यू के मान से भाग दे देते हैं और जो हमें स-, क्या कहते हैं डिवीजन के रूप में प्राप्त होता है वह होता है हमारे लिए रिलेटिव एरर। और अगर हम परसेंटेज एरर की सेम टाइम पे बात करें तो उसी रिलेटिव एरर को अगर हम 100% में काउंट करने लगते हैं तो वह जो हमारा, हमारी काउंटिंग बनती है वह कहलाती है परसेंटेज एरर। इसके बाद जो आता है वह होता, आता है errors in multiplication and division, जो हम लोग अगले लेक्चर में पढ़ेंगे। तब तक के लिए thank you.